नमस्कार आप सभी को। आज एक बड़ी खबर लेकर आपके सामने आए। इनफैक्ट वो खबर अब तक आप तक पहुँच चुकी होगी। खबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सिक्योरिटी लैप्स की खबर है। खबर ये है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक रैली को संबोधित करने के लिए जाना था पंजाब में। वो उस रैली में जाने से पहले हुसैनीवाला जाना चाहते थे, जहां भगत सिंह का जो है स्मारक बना हुआ है, वो वहां जाकर उनको श्रद्धांजलि अर्पित करना चाह रहे थे। लेकिन अचानक वहां से 30 किलोमीटर दूर हुसैनीवाला से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफिले को रुकना पड़ जाता है। और रुकने के पीछे वजह ये होती है कि दो किसान संगठन जो हैं वो वहां पर प्रदर्शन करने के लिए पहुंच जाते हैं। अब मेरा एक सीधा सा सवाल है, कुछ तस्वीरें मैं देख रही हूँ जो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रही हैं और ये तस्वीरें कहीं और से नहीं, ये कांग्रेस की तरफ से वायरल की जा रही है, क्योंकि पंजाब में कांग्रेस की सरकार है। तो सवाल कांग्रेस की सरकार पर और कांग्रेस की सरकार के मातहत आने वाली पुलिस पर था कि भाई आपने ऐसी कौन सी जानकारी दे दी, ऐसी कौन सी सुरक्षा में चूक की जिसकी वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफिले को वहां 20 मिनट तक फ्लाईओवर पर रुके रहना पड़ा। न सिर्फ रुके रहना पड़ा, बॉर्डर से 10 किलो पाकिस्तान और हिंदुस्तान का जो बॉर्डर है वो उस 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 पॉइंट से जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला रुका हुआ था वहां से 10 किलोमीटर की दूरी पर है। कैप्टन अमरिंदर ने अब से कुछ देर पहले ट्वीट किया और ये लिखा कि इतनी बड़ी सुरक्षा में चूक, ये चूक कम साजिश ज़्यादा नज़र आती है। और उन्होंने कहा है कि ऐसे में पंजाब के गृह मंत्री को और पंजाब के मुख्यमंत्री को कुर्सी पर रहने का कोई हक नहीं है। फिर उसके बाद वो जो ट्वीट मैं देख रही हूँ <clears throat> और वो ट्वीट मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, मुझे नहीं पता कि ये ट्वीट रखा गया है या वो हटा दी। हाँ, दो घंटे पहले ये ट्वीट किया और ये किसकी तरफ से किया गया है? ये यूथ कांग्रेस की तरफ से वेरीफाइड अकाउंट है। Karma, when you stopped farmers for entering Delhi border, they stopped you to do a rally. Really? ये कौन चला रहा है ये यूथ कांग्रेस का ट्विटर हैंडल, जिसे इस बात की भी अक्ल नहीं है या इस बात का भी इल्म और एहसास नहीं है कि ये मजाक नहीं है, ये राजनीति नहीं है, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सिर्फ देश के प्रधानमंत्री की बात नहीं है, राज्यों के मुख्यमंत्रियों पर ये चीज़ और जितने भी वीवीआईपीज लोग हैं उनसे ये ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ है। आप किसी भी कीमत पर उनकी सुरक्षा में चूक नहीं कर सकते हैं और ये ज़िम्मेदारी किसी और की नहीं है, ये ज़िम्मेदारी दो लोगों पर है। एक तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा जो सेंट्रल एजेंसीज कर रही हैं वो, और दूसरा वहाँ जिस इलाके में जा रहे हैं उस राज्य की पुलिस। अब उस राज्य की पुलिस, उस राज्य के डीजीपी की ये ज़िम्मेदारी थी कि वो अपने पुलिस ऑफिसर्स के इंटेलिजेंस के आधार पर एक रूट क्लियर करवाए, उस उस क्लियर रूट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफिले को गुजरने दिया जाए। लेकिन फ्लाईओवर पर जाकर ये पता चलता है कि किसान आंदोलन जो पहले कर रहे थे वो प्रदर्शन कर रहे हैं और आप वो रूट क्लियर नहीं करवा पाए। फिर उसके बाद आप एक तस्वीर दिखाते हैं, कांग्रेस की तरफ से ये रणदीप सुरजेवाला का ट्वीट, एक के बाद एक उन्होंने बहुत सारे ट्वीट किए हैं। मैं पर्सनल तौर पर रणदीप सुरजेवाला की बहुत इज्जत करती हूँ, लेकिन आप आप समझिए ना, ये स्वस्थ राजनीति है क्या? आप इसे स्वस्थ राजनीति कहते हैं जब आपसे ये नहीं हो पाता है कि आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक एक सुरक्षा का दायरा दे पाएँ। स्मृति ईरानी कुछ देर पहले आई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गई और उन्होंने कहा कि आपको मोदी से नफरत करनी है तो कीजिए ना नफरत, लेकिन इस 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 चक्कर में आप हिंदुस्तान से और हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री से क्यों नफरत कर बैठते हैं? इतनी क्या कॉम्प्लेसेंसी है? और ये ये उस पार्टी की तरफ से हो रहा है जिन्होंने अपने दो बहुत अजीज और दो बहुत लाडले और दो बहुत कद्दावर नेताओं को आतंकवाद के हाथों खोया है, और आपके राज्य में पुलिस की तरफ से इस तरीके की चूक की जा रही है। बीजेपी ये कह रही है चूक नहीं है, ये षड्यंत्र है, ये साजिश है। क्योंकि लगातार आप पंजाब से देखिए किस तरह की, की खबरें आ रही है। कभी कोर्ट परिसर में ब्लास्ट हो जाता है, कभी कहीं पर किसी तरह के आ, ऐसी वारदातें होती वारदात होती हैं जिसका कहीं ना कहीं खालिस्तान कनेक्शन दिखाई देता है, आतंकवाद कनेक्शन दिखाई देता है। और इसीलिए आज की तारीख में पंजाब में ये जो कुछ भी हुआ है, ये घिनौनी राजनीति, ये ओछी राजनीति नहीं है, ये बहुत ही खतरनाक राजनीति है कि चूँकि प्रधानमंत्री हमारी पार्टी का नहीं है, चूँकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, चूँकि प्रधानमंत्री की आइडियोलॉजी से हम इत्तेफाक नहीं रखते हैं, तो हम उसको जैसे चल रहा है वैसे चलने दें। उसमें जितना आपको ध्यान देना चाहिए था, जितनी ज़िम्मेदारी से आपको इस चीज़ को आ, लागू करना चाहिए था, वो आपने नहीं किया। और उसका नतीजा क्या हुआ कि प्रधानमंत्री के काफिले को 20-20 मिनट तक 20 मिनट तक वहाँ पे रुकना पड़ा। और खुदा ना खास्ता अगर कुछ हो जाता, प्रदर्शनकारियों की तरफ से हो जाता, आतंकवादियों की तरफ से हो जाता, तो फिर आप क्या जवाब देते? और और उसके बाद आप किसी को क्या मुँह दिखाने लायक रहते? आप ये कह रहे हैं कि वो तो जिस रैली में जाना था उस रैली में भीड़ नहीं थी, बारिश होगी, लोग नहीं थे, इसीलिए प्रधानमंत्री नहीं जाना चाह रहे थे, तो बहाना बना दिया। अरे तो क्या प्रधानमंत्री ने वहाँ पर किसानों को फ्लाईओवर पर पहुँचाया प्रदर्शन करने के लिए?
आपको अगर यही दिखाना था दुनिया को और देश को कि देखिए रैली में भीड़ नहीं है, तो प्रधानमंत्री को पहुँच जाने देते। क्या वो बेहतर तस्वीर नहीं होती? वो तस्वीर आपके लिए ज्यादा बेहतर होती ना, आपके तो फायदे का सौदा होती। तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि चन्नी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मदद की वहाँ पर प्रदर्शनकारियों को रोककर, डीजीपी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मदद की वहाँ पर प्रदर्शनकारियों को भेजकर। एक चश्मदीद है जिसका बयान एबीपी न्यूज पर दिखाया गया और वो चश्मदीद क्या कह रहा है? वो चश्मदीद ये कह रहा है कि हमें पता था कि यहीं से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला जाएगा, वो यहीं से यू टर्न लिया है। और रिपोर्टर ने पूछा कि बताइए आप को पुलिस वालों ने रोका नहीं, मनाने की कोशिश नहीं की? तो वो क्या कह रहा है कि नहीं नहीं, कैसे मना सकता था, कैसे रोक सकता था, उनको पता नहीं है कि किसान क्या करते। किसानों की संख्या ज़्यादा थी कि कम थी, ये रिपोर्टर की तरफ से पूछा गया। तो ये संदीप जो चश्मदीद है वो ये कहता है कि किसानों की संख्या बहुत ज़्यादा थी और पुलिसकर्मियों की संख्या कम थी। रणदीप सुरजेवाला कह रहे हैं कि राज्य की दस हज़ार पुलिसकर्मी जो है वहां पर तैनात थे। भाई आपके दस हज़ार पुलिसकर्मी एक रूट नहीं क्लियर करवा पाए। चन्नी अभी आए, उन्होंने कहा कि हम सत्कार करते हैं, प्रधानमंत्री हैं, वो तो मुझे आ, मेरे कुछ साथियों को कोरोना हो गया था तो मैं आ, नहीं पहुंच सका पर्सनली उनसे मुलाकात करने के लिए, लेकिन हमें जानकारी मिली थी कि जिस जगह पर वो रैली कर रहे हैं वहाँ पर कुछ प्रदर्शनकारी किसान पहुंच सकते हैं, तो तीन बजे हमने वहाँ से हालात क्लियर कर दिए थे और जगह खाली करवा दी थी, साइट जो है वो क्लियर करवा दी थी, तो फिर अचानक ये कैसे पहुँच गए? फिर उसके बाद आप ये भी कह रहे हैं कि नहीं, कुछ दिनों पहले हमने जब प्रधानमंत्री की सेंट्रल एजेंसी में कार्यरत जो अधिकारी उनसे हमारी बातचीत हो रही थी तो हमने उनको बताया था कि यहाँ पर मौसम ख़राब हो सकता है। नहीं, उनकी तरफ से, सेंट्रल एजेंसी की तरफ से कहा गया जो प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी में तैनात है कि मौसम ख़राब होगा तो क्या किया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास ऐसे कॉप्टर्स हैं जो मौसम ख़राब होने के बावजूद आपको वहाँ साइट पर ले जाएंगे, उस जगह पर, उस लोकेशन पर पहुँचा देंगे। आज मौसम इतना ख़राब था कि वो साइट पर कॉप्टर जो है नहीं पहुंच पाया, तो बाय रोड जाना पड़ा और रोड से जाने में दो घंटे का वक्त लगता है, उसके लिए भी प्रधानमंत्री को पहले इंतज़ार करना पड़ा। उसके बाद क्लियरेंस मिली, डीजीपी की तरफ से क्लियरेंस मिली होगी, जो इंटेलिजेंस के अधिकारी उनकी तरफ से क्लियरेंस मिली होगी और उसके बाद गए हैं। तो ये कौन भेदी था जिसने उस रूट की जानकारी दी? प्रधानमंत्री के का कौन सा रूट लगेगा ये तो सिर्फ अधिकारियों को पता होता है, सिक्योरिटी इंटेलिजेंस में तैनात लोगों को पता होता है, वहाँ के पुलिस कर्मियों को पता होता है। तो किसने ये जानकारी दी कि ये वाला रूट प्रधानमंत्री की तरफ से, उनके काफिले की तरफ से इस्तेमाल किया जाएगा? कौन था वो भेदी जिसने लंका ढाने की कोशिश की? और इसीलिए आज अगर सवाल किसी पर उठता है और आज किसी की जिम्मेदारी है तो वो पंजाब पुलिस की है, पंजाब सरकार की है, क्योंकि पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे थे और ये प्रोटोकॉल कहता है, एक कंटिजेंसी प्लान होता है जो आपको तैयार करना होता है कि मान लीजिए अच्छा एयर वाया एयर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या कोई भी वीवीआईपी पर्सनैलिटी उस इलाके में है तो गुजर रही है तो क्या क्या आपका आपको ध्यान रखना होगा। तो पहले क्या होता है, आप आपसे ये कहा जाता है कि आ, ये वाला रूट जो है आप अपनाइएगा। इन केस अगर ये रूट नहीं अपना पाते हैं तो फिर आप प्लान बी तैयार किया जाता है कि आप ये रूट अपनाइएगा। फिर एक प्लान सी तैयार किया जाता है, उसे कहते हैं कंटिजेंसी प्लान। वो कहाँ था? आपने कहा कि एंड टाइम पर वो तो मौसम खराब हुआ, प्रधानमंत्री की तरफ से ये कहा गया कि हम बाय एयर नहीं जाएंगे। अरे तो प्लान बी होगा ना भाई साहब आपका, और अगर वो प्लान बी था तो वो कहाँ है? और अगर वो प्लान बी आप लोगों ने अपनाया तो फिर उस प्लान बी में छेद कैसे आया? उस प्लान बी में चूक कैसे हुई? उस प्लान बी में प्रदर्शनकारी किस तरीके से प्रदर्शन करते हुए दिखाई दिए? उस प्लान बी में पुलिसकर्मी कम और किसान प्रदर्शनकारी जो हैं वो ज्यादा कैसे थे? इन सब का जवाब किसी और को नहीं, वो पंजाब को ही देना होगा। आप वो खाली कुर्सियां दिखाकर रैली की उस जगह के बारे में बता करके नहीं, ये तो रैली यहाँ पर होनी थी, भीड़ कम थी तो पीएम जो है चले गए। अरे थोड़ा तो लॉजिक, ये कुतर्क होता है, ये कुतर्क है। फिर बता रही हूं, रैली में आप पहुंचने तो देते पीएम को, दूध का दूध पानी का पानी हो जाता, दुनिया को पता लग जाता। और अगर वो प्रदर्शनकारी नहीं होते तो फिर देखा जाता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ऑफिस की तरफ से, उनके कार्यालय की तरफ से क्या कहा जाता है। आपने तो क्या किया, आपने कहा कि जाओ जिसको जो करना है करो। प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री जब वो दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क में जाते हैं तो वहां भी उनकी सिक्योरिटी ऐसे रखी जाती है और ऐसे की जाती है कि एक परिंदा भी पर नहीं मार सकता है। और आपने अपनी राजनीति के चलते, और ये कोई स्वस्थ राजनीति है, आपने अपनी राजनीति के चलते क्या हालत कर दी कि आज हिंदुस्तान में सबसे बड़ी खबर ये क्या क्या है कि देश का 140 करोड़ की आबादी का जो मुखिया है उसके काफिले के सिक्योरिटी में लैप्स होता है। और वो कौन से राज्य में होता है? वो विरोधी पार्टी जो है, जो विपक्षी पार्टी है, उसके द्वारा राज किए जा रहे किसी राज्य में होता है। आप क्या मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं? और इसीलिए अब अमित शाह की तरफ से, यानी होम मिनिस्टर की तरफ से हिंदुस्तान के एक रिपोर्ट मांगी गई है कि बताइए कहाँ चूक हुई है, सुरक्षा में किस तरीके की चूक हुई है, हमें इस इस बारे में पूरी की पूरी रिपोर्ट चाहिए। ऐसी चूक मंजूर नहीं की जा सकती है। ये कोई और नहीं है, ऐसी वैसी कोई शख्सियत नहीं है, ये देश के प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी का सवाल है। और इसीलिए इसमें राजनीति का र भी नहीं आना चाहिए, किसी कीमत पर नहीं आना चाहिए। और कांग्रेस के अगर सेंसिटिव लीडर्स मुझे इस वक्त सुन रहे हैं तो प्लीज आपके जो ट्विटर हैंडल, सोशल मीडिया को संभालने वाले लोग हैं, उनसे कहिए कि बचकानी हरकतें करना बंद कर दे, कर्मा जैसे ट्वीट करना बंद कर दे। ये देश के प्रधानमंत्री और देश की सुरक्षा का सवाल है, हर बार मजाक नहीं चलता। और इसीलिए फिर जनता को गुस्सा आता है और फिर वो जो करती है वो करता हुआ दिखता है। आपसे विनम्र निवेदन है, सिक्योरिटी हिंदुस्तान की सिक्योरिटी के लिहाज से अगर किसी भी तरह की कोई बाधा आती है तो वो सिर्फ किसी एक पार्टी पर नहीं आती है, वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के तौर पर आती है। वो हिंदुस्तान पर आती, वो हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के सुरक्षा में चूक की खबर है। वो बीजेपी के प्रधानमंत्री या बीजेपी के नेता या मोदी के सुरक्षा में चूक की बात नहीं है, वो हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के चूक की बात है। तो इसीलिए इसमें शर्मिंदा होने वाली वो बात आने लगती है कि आपको सच में शर्मिंदा होना चाहिए। और जैसे मैं चन्नी साहब का इस बात को लेकर तो ज़रूर उनका आदर सत्कार करना चाहूँगी कि शुरुआत में उन्होंने कहा कि उनका पूरा सम्मान है, उनका पूरा सत्कार है, लेकिन ऐसे सत्कार का क्या फ़ायदा कि सुरक्षा में चूक हो जाए। और इसीलिए ये आप लोगों को समझना बहुत ज़रूरी है। मैं कमेंट्स लेती हूँ, उससे पहले मेरे ख्याल से कुछ दिक्कत आ गई है। और वैसे भी मुझे अब आपसे इजाज़त लेनी चाहिए इसलिए क्योंकि मास्टर स्ट्रोक के कुछ वॉइस ओवर्स रहते हैं, वो वॉइस वॉइस ओवर्स मुझे करना ज़रूरी है। आ, मेरी साथी अपूर्वा का भी इस दरमियान में कॉल आ गया है। Apoorva, tell me, I am live, VO करना है, so five minutes and I will be there. So मेरी दोस्त अपूर्वा का फ़ोन आया है, मास्टर स्ट्रोक की टीम में है, वो ये कह रही है कि आपको आ जाना चाहिए। ओके। आरती नेगी कह रही है जब मोदी ही सेफ नहीं तो आम आदमी का क्या करेंगे। उदयराज वाहियात बातें कह रहे हैं। Uday ji, I am not going to give you space in my chat. You right madam, Shah साहब कह रहे हैं। ओके, दीजिए गालियाँ दीजिए, इससे कोई मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, ये गाली मेरे लिए गहना है, सो इट डजेंट मैटर. और तादाद में लोग इसी तरीके के भाषा लिख रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे पड़ोसी मुल्क से इनको मैसेज करने के लिए कहा जा रहा है। हाँ, डॉक्टर सिराज लिख रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाकायदा ये बात भी कही थी जब वो वहाँ पर एक अधिकारी से मिले थे कि जाकर अपने मुख्यमंत्री को थैंक यू कहना और कहना कि मैं ज़िंदा लौट आया हूँ। जब देश के प्रधानमंत्री को ये बात कहनी पड़े तो आप समझ लीजिए ये मजाक नहीं है, ये महज राजनीति नहीं है। रविंद्र ठाकुर को पंजाब के मुख्यमंत्री पर गुस्सा आ रहा है। मोहम्मद इमरान कह रहे हैं कि आपका गुस्सा जायज़ नहीं है और आप ठीक नहीं लग रही हैं। भाई बहुतों को मैं ठीक नहीं लगती हूँ तो मैं क्या करूँ फिर? सही कहना अगर आपको बुरा लगता है मेरे सही कहने पर, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। PM is not one person, एक साहब कह रहे हैं, वो वो महज एक आदमी नहीं है, वो 140 करोड़ का मुखिया है। इस बात का आप ख्याल रखिए, चाहे आपने उनको चुना हो कि ना चुना हो, आपको उस कुर्सी की रिस्पेक्ट करनी होगी। मनीष कुमार कह रहे हैं Modi is a king. Sahdev Yadav कह रहे हैं वेरी नाइस। सैंकी गुज्जर कह रहे हैं वेरी नाइस बहन जी।
फिर कह रही हूँ राजेंद्र शर्मा को बड़ा गुस्सा आ रहा है, इसका फल कांग्रेस को मिलेगा, एक साहब ये लिख रहे हैं। कांतिदास कह रहे हैं you are right. Akhilesh Yadav जिंदाबाद, अब की बार अखिलेश यादव की सरकार, एक भाई साहब ये भी लिख रहे हैं। शेखर शर्मा कह रहे हैं our country's PM safety is of the utmost priority, absolutely. I am from Punjab but I can not support this, जो हुआ वो ठीक नहीं हुआ। एक uh, uh, निपुण जैन लिख रहे हैं, जो हुआ very bad, I am from Punjab, I can't support this type of nonsense. You right sir. Anil Sharma भी गुस्सा कर रहे हैं पंजाब गवर्नमेंट पर। राजीव कुंवर कह रहे हैं you are great ma'am, thank you sir. Kamlesh Patil भी कांग्रेस पर गुस्सा दिखा रहे हैं। इंजीनियर आकाश शर्मा कह रहे हैं मोदी is great. Gurpreet Singh कह रहे हैं वेरी नाइस। उत्कर्ष संगल कह रहे हैं president rule must be imposed immediately. Shekhar Sharma कह रहे हैं Punjab is not safe now. We should respect PM Modi and people are taking this personally, which is not correct. Himanshu Punjabi लिख रहे हैं। विशाल भारद्वाज कह रहे हैं I am with you ma'am, thank you sir. PM must be honoured as it is matter of the country, Arunav Das Gupta कह रहे हैं। हम्म विजय यादव कह रहे हैं गुड। किसान जिंदाबाद, जुहेब मलिक लिख रहे हैं। हाँ तो किसान तो जिंदाबाद है ही, तो इसमें क्या बड़ी बात है। शेखर शर्मा कह रहे हैं we want suspension of Punjab government. Vikas Kumar Jaiswal कह रहे हैं बेहद शर्मनाक। अमित सोनी कह रहे हैं this is not done from the government side. It is a shame that country's prime minister is not safe in his own country, Vishal Chauhan लिख रहे हैं। कांतिदास कह रहे हैं Rubika ji you are right, sorry for other comments, you are so very right. Kantidas ji, ये जो दो टके के कमेंट्स आते हैं गाली भरे, इनको नहीं पता है कि ये अपनी माँ और अपनी बहन को कितना दुखी कर रहे हैं, क्योंकि जब वो देखेंगी और पढ़ेंगी इन कमेंट्स को तो उनको शर्म आएगी ये कहते हुए कि ये लड़का हमारे ख़ानदान का है या ये लड़का हमारे घर से ताल्लुक़ रखता है। सो, ऐसे लोगों की तरफ आपको ध्यान भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि आपकी तरक्की में, आपके सही रास्ते में इन लोगों का कोई योगदान नहीं है। तो इसीलिए मैं दो टका इस्तेमाल कर रही हूँ और वो दो टके लायक भी नहीं है, तो उनकी तरफ ध्यान ही नहीं देना। आप अपने रास्ते पर चलते जाइए, कांटे तो बहुत सारे आएंगे, इनको देखना है, कोई देखता है इन कांटों को, उठाकर बस फेंका जाता है।
It is dangerous for our country, Mister Bhardwaj is saying. Mohammad Imran कह रहे हैं you should be cool and calm and composed and हाँ ऊपर चला गया कमेंट, एंड बी अनबायस्ड, शायद वो। अच्छा, तो इसमें अनबायस कैसे होते हैं मुझे बताइए। प्रधानमंत्री के काफिले में चूक हो जाती है। हाँ भाई बताओ, केतन, चेतन, केतन बताओ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफिले में चूक हो जाए, अब इसमें आदमी अनबायस्ड कैसे रहता है? राजकिशोर जी आप मुझे बताइए, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, इसमें आदमी कैसे अनबायस्ड हो सकता है?
नहीं हो सकता। नहीं नहीं हो सकता।
नहीं हो सकता है ना। मतलब आप प्रधानमंत्री की काफिले में चूक हुआ, पीरियड, बात खत्म। अब उसमें आपको पक्ष लेना होगा और मैं पक्ष लूंगी, प्रधानमंत्री की सुरक्षा का पक्ष मैं लूंगी और इसमें कोई नहीं रोक सकता है। Rajkishore ji, it's a very clear.
बिल्कुल सहमत हूँ इसमें, बिल्कुल सहमत हूँ, इसमें कोई नहीं।
Thank you so much Rajkishore ji. Rajkishore ji का ट्वीट आप पढ़िए, आपको इस बात का एहसास हो जाएगा। सो, इस इसमें बायस्ड अनबायस्ड की बात नहीं है। देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक होती है, आप किसका पक्ष लेंगी? मैं देश के प्रधानमंत्री का पक्ष लूंगी, बात खत्म। अब मुझे इजाजत दीजिए, आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, जिनको जो कहना है कहें, जो सही है आप वही करें।